प्राचीन ग्रंथों और पुराणों के नुसार गंगा जल ना केवल पाप धोने पाप उतारने का भी काम करता है बलकी इसका सदूप्यों किया जाए तो ना केवल आप धन धान से पूर्ण रहेंगे बलकी स्वास्त और खुश रहेंगे आपको बता दें पुराणों के नुसार गंगा जल को हमेशा घर पर रखने से सुख और संपदा बनी रहती है इसलिए एक पात्र में हमेशा गंगा जल भर कर रखें यदि घर पर वास्तु दोश है तो आप उससे परिशान रहते हों तो अपने घर में नेमित गंगा जल का छड़काव करें ऐसा नेमित करने से वास्तु दोश का प्रभाव खत्म हो जाता है और घर पर सकारात्म कूर जाती है यदि रात को डरावने सपने आते हों तो हमेशा सोने से पहले बिस्तर पर गंगा जल का छड़काव करने ऐसा करने से डरावने सपने इंसान को परिशान नहीं करते हैं भगवान सदाशिव को गंगाजल चड़ाने से वो अतिप्रशन होते हैं इससे इंसान को मोक्ष और शुवलाब दोनों ही होते हैं पुराना धन प्राप्ती के साथ अच्छा व्यभार और व्यवसाय नौकरी बहतरीन बनाने के लिए भगवान शिप को बिलवबत्र कमल और गंगाजल चड़ाएं आपको पवारे 25 हो जाएंगी हर तरह की संपन्ता मिलेगी आपकी तरक्की होगी सफलता में भी गंगाजल अकाश की रपार्ट